हेलो स्टूडेंट्स, आज हम the last lesson chapter के नेक्स्ट पार्ट को कवर करने जा रहे हैं और इसमें हमने अभी तक देखा था कि किस तरीके से France का जो एरिया था वो Germany के द्वारा ले लिया गया था और वहाँ उस एरिया में अब फ्रेंच भाषा को पढ़ाना बैन कर दिया गया था और जर्मन भाषा के लिए उनको फोर्स किया जा रहा था। तो ये चैप्टर उसी पर बेस है और हम पहुँचे थे कि किस तरीके से वहाँ का एक जो टीचर है जिसका नाम है एम हैमल, तो वो क्या कर रहे हैं, अपने स्टूडेंट्स को बता रहे हैं कि कल से जो है ये फ्रेंच भाषा नहीं पढ़ाई जाएगी और और आज उनका ये last lesson है। ठीक है, तो इसी तरीके से हम एक स्टोरी पढ़ रहे थे इसमें, जिसमें फ्रैंक नाम का एक लड़का था जो स्कूल लेट पहुंच रहा था और एट लास्ट जब वो पहुंच जाता है और तो वहाँ का एनवायरनमेंट को देखते हुए वो अपनी फीलिंग्स को शो कर रहा है। तो आज हम यहाँ से पढ़ना स्टार्ट करेंगे the poor man. तो इतना क्विक रिवीजन के बाद आज हम यहाँ से शुरू करेंगे। पुअर मैन, एपिस्ट्रोफिक लगा हुआ है, देखिए बच्चों, इसका मतलब वो क्या कर रहा है, उसको एड्रेस कर रहा है, बेचारा आदमी। किसके लिए कह रहा है वो बच्चा, किसको कह रहा है, अपने उस टीचर के लिए कह रहा है। Poor man, it was in honour of this last lesson that he had put on his fine Sunday clothes, कि ये उनका सम्मान है, उनका ऑनर है, किसके लिए, ऑफ this last lesson, इस आज के last lesson के लिए, क्योंकि आज ये अंतिम लेसन है, अपनी भाषा का अंतिम लेसन के लिए उनका ये सम्मान है। That he had put on, put on का मतलब होता है बच्चों पहनना, तो उन्होंने क्या पहना हुआ है, his fine Sunday cloth, अपने सुंदर से संडे के क्लॉथ्स पहने हुए हैं। तो ये संडे क्लॉथ्स पहनने पहनना एक सम्मान प्रदर्शित करना है अपनी भाषा के लिए। एंड now I understood, तो राइटर कह रहे हैं कि अब मेरी समझ में आया, क्या समझ में आया उसको, कि why the old man, why the old man, old man किसको कहा गया है, जो वहाँ उस समय इकट्ठे हुए थे, बहुत सारे ग्रामीण लोग वहाँ इकट्ठे हुए थे ना, तो उनके लिए कहा गया है कि why the old man of the village were sitting there, कि गांव के ये लोग यहाँ क्यों बैठे हुए हैं, there in the back of the room. तो मेरी समझ में अब आया कह रहा है वो बच्चा, it was because, ऐसा इसलिए था, दे वर सॉरी, कि उनको भी बहुत ज़्यादा सॉरी दुख था, to they had not gone to school more, कि वो अब स्कूल नहीं जा पाएंगे, तो इस बात का उनको भी बहुत दुख था। It was their way of thanking our master for his forty years of faithful service. तो ये उस उनका क्या था, यहाँ आना उनका मतलब था कि वो सम्मान दे रहे हैं, thank कर रहे हैं, धन्यवाद दे रहे हैं हमारे मास्टर को उनके चालीस साल की वफादारी यानी फेथफुल सर्विस के लिए thanks कर रहे हैं। And of showing their respect for the country, और अपने इस कंट्री के लिए, इस France के लिए, जो फ्रेंच कंट्री है उसके लिए वो रिस्पेक्ट शो कर रहे हैं। That was there no more, क्योंकि अब वो उनकी नहीं रही, अब वो क्या हो चुकी है, जर्मन लोगों की हो चुकी है, इसीलिए वो उस अपनी उस कंट्री को सम्मान दे रहे हैं। While I was thanking thinking all this, जब मैं ये सब कुछ सोच रहा था, I heard my name called, मैंने सुना कि मेरा नाम पुकारा जा रहा है। I heard my name called, मुझे बुलाया जा रहा है, यानी मेरी आवाज़, मेरी मुझे आवाज़ लगाई जा रही है। It was my turn to recite, क्योंकि अब मुझे रिसाइट करना है, यानी अब मुझे बोलना है। क्या बोलना है, जो पार्टिसिपल चैप्टर उस दिन पढ़ाया जाना था उसके बारे में। What would I not have given to be able to say that dreadful rule the, for the participle although very loud and clear and without one mistake. इसके अंदर कवि क्या, राइटर कह रहा है कि मैंने क्या नहीं किया, यानी मैंने बहुत कुछ किया, तो मैंने क्या नहीं किया। What would I not have given to be able to say that dreadful rule, कि ये ड्रेडफुल यानी ड्रेड का मतलब डरावने रूल, जो कि डरावने नियम है इस पार्टिसिपल चैप्टर के, तो मैंने उनको सीखने के लिए क्या नहीं किया। For the participle all through very loud and clear, यानी ताकि मैं इनको क्लियर तरीके से बोल सकूँ, लाउड बहुत ज़ोर ज़ोर से इसका उच्चारण अच्छे से कर सकूँ, विदाउट एनी मिस्टेक, बिना किसी गलती के। मतलब क्या नहीं किया मैंने, सब कुछ तो किया, but I got mixed up on the first word, लेकिन मैंने पहले ही वर्ड में गलती कर दी। एंड स्टूड देयर, और वहाँ पर खड़ा रहा। Holding on to my desk, अपने डेस्क को पकड़े रहा। माई हार्ट बीटिंग, मेरा जो हार्ट था वो जोर जोर से धड़क रहा था। And not daring to look up, मेरे पास डेयर करना यानी हिम्मत करना, मेरे पास इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं ऊपर देख सकूँ। I heard Mrs M Hamel say to me, मैंने सुना कि एम हैमल मुझसे कह रहे हैं, I would not scold you, क्या कह रहे हैं, I would not scold you, मैं तुमको डांटूँगा नहीं, लिटिल फ्रेंच, उस बच्चे का नाम है फ्रेंच, तो वो फ्रेंच से कह रहे हैं कि बेटा मैं तुमको डांटूँगा नहीं, you must feel bad enough, तुम्हें खुद ही क्या करना चाहिए, बैड फील करना चाहिए। सी हाउ इट इज़, देखो यानी क्या हो चुका है। Every day we have said to our self, bah I have plenty of time. हर दिन हम अपने आप से कहते थे कि अब हमारे, हमारे पास बहुत सारा समय है। Every day we have said to our self, अपने आप से कहा करते थे, आई हैव, बाह ये उसी लैंग्वेज का शो कर रहा है, I have plenty of time, कि हमारे पास बहुत सारा, प्लेंटी ऑफ का मतलब ढेर सारा, बहुत सारा समय है। I will learn it tomorrow, कि हम कल सीख लेंगे, हम ऐसा कहा करते थे।
एंड नाउ यू सी लेकिन अब तुम देख रहे हो where we have come out कि हम कहाँ पहुँच चुके हैं, जहाँ हमारे पास अब बहुत सारा समय यानी ख़त्म हो चुका है। Now where you see we have come out कि हम कहाँ आ चुके हैं। आह आह मीन्स दुख को प्रदर्शित कर रहा है। That's the great trouble with Alsace यानी ये बड़ी परेशानी की बात है। एल एल्सा एल्सास क्या है? उस प्लेस का नाम, उस गांव, उस एरिया का नाम जहाँ पर वो अभी हैं, यानी जहाँ पर वो विद्यालय है। तो ये बहुत ट्रबल, ये दुख की बात है उस एल्सास के लिए, यानी उस एरिया के लिए, उस गांव के लिए। She puts off learning till tomorrow, क्योंकि अब सी वर्ड किसके लिए यूज़ किया गया है, यानी इस एल्सास के लिए। एल्सास क्या है? उस जगह का नाम, तो सी उसी को डिनोट कर रहा है, यानी ये प्रोनाउन उसके लिए यूज़ किया गया है। She puts off, put off का मतलब होता है स्थगित कर देना, बंद कर देना, समाप्त कर देना किसी चीज़ को। तो सी पुट्स ऑफ, उसने क्या कर दिया है, समाप्त कर दिया है लर्निंग, लर्निंग टिल टुमारो, यानी अब कल से तो वो सीखेगी ही नहीं, क्योंकि यहाँ के कोई भी लोग नहीं सीखेंगे। इसका मतलब है कि आप कोई भी बच्चा जो है फ्रेंच नहीं सीखेगा। Now those fellow out of their will have the right to say to you, अब उन बच्चों की बात कर रहा है। नाउ दोज फेलो, वो बच्चे out of their will have the right to say to you, वो तुमसे कह पाएंगे हाउ इज इट, कि ऐसा कैसे हो गया, you pretend to be French man. अब यहाँ पर राइटर कहना चाह रहा है कि जब ये बच्चा, जो ये, जो ये फ्रैंक बच्चा है, जब ये बच्चा उन जर्मन लोगों के सामने जाएगा तो वो लोग क्या कहेंगे, दोज फेलो, यहाँ पर उसी उन्हीं के लिए यूज किया गया है कि दोज फेलो की वो लोग, यानी वो जर्मन लोग, out of their will have right, अब उनके पास ये राइट है कि वो तुमसे क्या पूछ पाएंगे, हाउ इज इट, ऐसा कैसे है कि you pretend to be Frenchman, कि तुम कहते हो कि तुम फ्रेंचमैन हो, एंड येट, लेकिन फिर भी you can neither speak nor write your own language, ना तो तुम बोल पाते हो और ना ही तुम अपनी भाषा में लिख पाते हो, तो तुम कैसे फ्रेंचमैन हो। यानी ऐसा कहने का अधिकार किनका है अब, उन फ्रेंच लोगों का, क्योंकि इस बच्चे को क्या नहीं आती है, अपनी फ्रेंच लैंग्वेज नहीं आती है। But you are not worst, ये बेड की डिग्री है, कंपेरेटिव डिग्री, सुपरलेटिव डिग्री, यानी सुपरलेटिव है क्योंकि द लगा हुआ है तो सुपरलेटिव डिग्री है। But you are not the worst, कि लेकिन तुम फिर भी सबसे बुरे नहीं हो। पुअर लिटिल फ्रेंच, यानी उसको कह रहा है बेटा little French, we have all the great deal of reproach our self with, क्योंकि हम सभी को इस बात का बहुत ज़्यादा खेद है। किस चीज़ के लिए, कि हम तुमको ये फ्रेंच ये लैंग्वेज नहीं सिखा पाए। और क्यों नहीं सिखा पाए, इसका भी रीज़न है। अब वो ये रीज़न बताएगा, देखो। Your parents were not anxious enough to have you learn कि तुम्हारे पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा एनिशियस नहीं थे, बहुत ज़्यादा उत्सुक नहीं थे टू हैव यू लर्न कि तुमको तुमको इस लैंग्वेज को सिखाने के लिए। क्यों नहीं थे? They prefer to put you to work on a farm कि वो प्रिफर करते थे, यानी वो पढ़ाने के बजाय ज़्यादा पसंद क्या करते थे? पुट यू टू वर्क कि तुमसे काम करवा सके ऑन ए फार्म कि उन, उनका जो फार्म है उस पर काम करवा सके और एट द मिल्स या किसी मिल पे काम करवा सकें। So as to have a little more money ताकि उनको थोड़ा पैसा मिल जाए। एंड आई और जहाँ तक मेरी बात है मैं अपने आप को क्यों दोषी मानता हूँ? I have been to be blame also मैं खुद को भी ब्लेम करता हूँ। Have I not often send you to water my flowers instead of learning your lesson क्या मैंने तुमको कभी पौधों को पानी लेने के लिए नहीं भेजा था? यानी मैंने तुमको क्या किया था? पौधों को पानी लेने के लिए भेज दिया था। Instead of instead of means बजाय के लर्निंग योर लेसन कि तुमको ये कहने के कि बच्चा अपने लेसन को लर्न करो। इसके बजाय मैं क्या बोल देता था तुमको? पानी दो, किनको? फ्लावर्स को। तो इसलिए मैं भी दोषी हूँ कि तुम फ्रेंच नहीं सीख पाए, इसके लिए तुम्हारे पेरेंट्स भी दोषी हैं, मैं भी दोषी हूँ। And when I wanted to go fishing और जब मैं यानी फिशिंग में जाना चाहता था, यानी मछली मारने जाना चाहता था did I not just give you a holiday क्या मैंने तुमको छुट्टी पर नहीं भेज दिया था? यानी मैं भी बहुत ज़्यादा दोषी हूँ, क्योंकि मैंने तुमको जब मैं मछली मारना चाहता था तो छुट्टी पर भेज देता था और तुमको पढ़ पढ़ो कहने के बजाय तुमको पौधों को पानी देने के लिए कह, कहता था। ठीक है अब अगला, अगला पैराग्राफ देखते हैं। Then from one thing to another Miss M Hamel went on to talk of the French language इस प्रकार एक बात से दूसरी बात के बारे में यानी फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में एम हैमल जो है वो बोलते गए। वेंट ऑन वेंट ऑन का मतलब कंटिन्यू रहे वेंट ऑन टू टॉक बोलते रहे कंटिन्यू बोलते रहे of the French language French language के बारे में। Saying that it was the most beautiful और कहते रहे कि ये most beautiful language in the world इस संसार की सबसे ब्यूटीफुल लैंग्वेज है। द क्लियरेस्ट और सबसे क्लियर यानी स्पष्ट लैंग्वेज है। द मोस्ट लॉजिकल सबसे ज़्यादा लॉजिकल लैंग्वेज है। That we must guard it हमें इसकी गार्ड यानी रक्षा करनी चाहिए। अमंग अस हमारे बीच, यानी अब जर्मन लोगों के बीच तो नहीं कर सकते, लेकिन हमारे बीच हम उसकी रक्षा कर सकते हैं।
एंड नेवर फॉरगेट इट और इसको कभी नहीं भूलना चाहिए। Never forget it because when a people are enslaved क्योंकि जब एक पीपल को, एक पर्सन को एनस्लेव स्लेव से बना हुआ है एनस्लेव यानी जब दास बनाया जाता है as long as they hold fast to their language तो एज लॉन्ग एज यानी जितने लंबे समय तक they hold fast to their language तो वो दास लोग अगर अपनी लैंग्वेज पर क्या कर पाते हैं होल्ड कर पाते हैं, पकड़ बनाए रख पाते हैं इट इज़ एज इफ़ तो ये इसी प्रकार है they had the key to their prison कि वो अपने खुद के जहाँ पर वो बंदी बने हुए हैं, यानी क्योंकि दासों को जेल में रखा जाता है ना तो उस प्रीजन की उनके पास क्या है? The key of their prison उनके पास चाबी है। तो क्यों चाबी है? क्योंकि जब तक उनके पास अपनी लैंग्वेज में कमांड है तो दास होने के बाद भी वो अपने को उस प्रीजन से आज़ाद कर सकते हैं। Then he opened a grammar और उसके बाद अब फिर हैमल के बारे में बताते हैं, अपने टीचर के बारे में बताए, बता रहे हूँ। Then he opened a grammar तो उन्होंने फिर उसके बाद ग्रामर शुरू कर दिया and read us our lesson और यानी हमारा जो चैप्टर है उसको पढ़ने लगे। आई वॉज़ अमेज्ड मैं बहुत ज़्यादा अमेज्ड था, आश्चर्यचकित था। क्यों? To see how well I understood it कि मैं कितने अच्छे से समझ पा रहा था। ठीक है? All he said seemed so easy जो भी वो कह रहे थे बड़ा ईजी लग रहा था। सो इजी बहुत ज़्यादा ईजी लग रहा था। आई थिंक टू मैंने भी सोचा that I had never listen so carefully कि मैंने भी शायद कभी ध्यान से कुछ सुना ही नहीं। ठीक है, उसको फ्रेंच क्यों नहीं आई? एक तो पेरेंट्स का इंटरेस्ट नहीं था, दूसरा टीचर ने भी थोड़ा कम ध्यान दिया और थर्ड वो कह रहा है कि मैं खुद भी कम क्या करता था, ध्यान से नहीं सुनता था। And that he had never explained everything with so much patience और हो सकता है कि कभी उन्होंने इतने धैर्य से एक्सप्लेन भी नहीं किया था। तो ये ये बातें अभी उस बच्चे को समझ में आ रही हैं। It seemed almost as if the poor man wanted to give us all he knew before going away. ऐसा लग रहा था कि जो ये पुअर मैन है, जो हैमल है वांटेड वो क्या चाहते थे? To give us all he knew कि वो जितना जानते हैं, जितना नॉलेज उनके पास है, वो सब हमको दे दें बिफोर गोइंग अवे यहाँ से जाने से पहले and put it all into our head सब हमारे दिमाग में फिट कर दें एट वन स्ट्रोक एक ही बार में वन स्ट्रोक एक ही बार में कर, यानी हमारे दिमाग में सब फिट कर दें। ऐसा उनका अभी बिहेवियर लग रहा है। आफ्टर द ग्रामर अब फिर ग्रामर भी फिनिश हो गया। We had a lesson in writing अब हमारा लिखने का टाइमिंग स्टार्ट हो गई, यानी राइटिंग लेसन लेसन राइटिंग स्टार्ट हो गई। That day M Hamel had new copy for us उस दिन एम हैमल हमारे लिए नई कॉपीज लेके आए हुए थे।
New copy for us written in a beautiful round hand उसमें बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से राउंड हैंड होता है, बहुत बड़े बड़े अक्षरों में। क्या लिखा हुआ था? France, Alsace France, Alsace, यानी इस तरीके से बड़े बड़े अक्षरों में लिखा हुआ था। दे लुक्ड, और दे किसके लिए कहा गया? इन लेटर्स के लिए। तो ये लेटर कैसे लग रहे थे? लुक्ड लाइक लिटिल फ्लैग, छोटे छोटे फ्लैग, छोटे छोटे झंडों की तरह लग रहे थे, फ्लोटिंग एवरीवेयर, जो चारों तरफ फ्लोट कर रहे थे, यानी उड़ रहे थे या बह रहे थे कहो, इन द स्कूल रूम, पूरे क्लासरूम के अंदर। हंग फ्रॉम द रॉड, यानी एक लंबे से रॉड से हंग, यानी हंग करना, लटकाना, लटकाए हुए थे at the top of our desk, हमारे डेस्क के ऊपर। ऐसा उसको लग रहा था, यानी वो सब कल्पना कर रहा था कि जो लेटर उन्होंने हमारी नई कॉपीज़ में लिखे थे वो ऐसे लग रहे थे जैसे कि हमारे झंडे हों। You ought to have seen how everyone set to work, how quiet it was. यानी अब वो, वो जो बच्चा है वो कह रहा है you ought to have seen how everyone set on work, कि तुम देख सकते हो कि हर कोई अपने काम में कैसे लगा हुआ है। And how quiet it was, और कितनी शांति, क्वाइट मीन शांति, कितनी शांति वहाँ पर थी। The only sound was scratching of the pens over the paper, एक ही आवाज़ सुनाई दे रही थी, वो थी पेन के चलने की, ओवर द पेपर, पेपर के ऊपर पेन चलने की आवाज़ आ रही थी। Once some beetles flew in, इतने में क्या होता है, बिटल्स होता है भंवरा, ठीक है, फ्लू इन, वो उड़ते उड़ते अंदर आ जाता है। But nobody paid any attention to them, लेकिन उनकी तरफ कोई ध्यान ही नहीं देता, यानी सब क्या है, लिखने पे यानी गुम है। Not even the littlest one, littlest सबसे छोटा जो बच्चा उस क्लास का है वो भी, who worked right on tracing their fish hook, जो कि अपने फिश हुक, फिश हुक यानी मछली को फंसाने वाला जो हुक होता है उसको ढूँढने, उसको बनाने पे लगा रहता है, वो भी पूरी तरीके से लिखने में बिजी है, वो भी भंवरे की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है। एज इफ, एज इफ का मतलब होता है मानो, दैट वॉज फ्रेंच टू, कि वो भी फ्रेंच ही हो। On the roof the pigeon cooed very low. अब छत की बात कर रहा है क्योंकि उसका ध्यान तो पढ़ने में है नहीं, है ना, तो कभी क्लास को देख रहा है, कभी बच्चे को, अब वो छत की बात कर रहा है। ऑन द रूफ, और छत में क्या हो रहा है, द पीजन्स कू, पीजन यानी कबूतर की आवाज़, वेरी लो, धीमी धीमी सी आवाज़ आ रही है। एंड आई थॉट, और मैंने सोचा, टू माई सेल्फ, अपने आप से बोला, यानी अपने आप ही सोचा, will they make them sing in German, क्या वो इन कबूतरों को भी जर्मन में गाना सिखाएँगे? इवन द पीजन्स, क्या पीजन भी सीखेंगे? ठीक, अब हम आगे वाला पैराग्राफ पढ़ेंगे।
Whenever I looked up from my writing I saw M Hamel sitting motionless in the chair and gazing first at one thing. जब कभी भी मैं राइटिंग जो लिख रहे थे ना, लिखने से अपना सर उठाता और देखता कि जो एम हेमल क्या कर रहे हैं, तो वो क्या कर रहे थे, सिटिंग मोशनलेस, बिल्कुल मोशन, कोई गति नहीं उनकी, चुपचाप बैठे हुए थे इन देयर चेयर, अपनी चेयर पे, और gazing first at one thing, वो एक बार एक चीज़ को घूर रहे थे, देन एट अनदर, फिर दूसरे को घूर रहे थे। एज इफ मानो कि he wanted to fix his mind, कि वो अपना माइंड में हर चीज़ को फिक्स कर लेना चाहते हैं। Just how everything looked in that little room, जैसे कि वो उस क्लासरूम के अंतर्गत जो कुछ भी चीज़ दिखाई दे रही है वो उसको अपने माइंड पे फिट कर लेना चाहते हैं। Fancy for forty years he had been there in the same place, क्योंकि वो इस सेम जगह पर चालीस साल से हैं। विथ हिज गार्डन आउटसाइड, बाहर क्या है, उनका बगीचा है, द विंडो, वो खिड़की, the class in the front of him, और उस गार्डन के सामने क्या है, उनकी क्लास है। तो ये सब चीज़ वो अपने माइंड पे फिट कर लेना चाहते हैं। Just like that only the desk, the bench had been smooth, just like this, यानी चालीस साल से वो सारी चीज़ें ऐसी की ऐसी हैं, केवल कुछ ही चीज़ें बदली बदली हैं। जैसे ओनली द डेस्क, एक तो डेस्क बदल गया, and benches have been worn smooth, क्योंकि वो स्मूथ हो गए, बहुत चिकने हो गए, बार बार हमारे घिसने इधर उधर करने से वो स्मूथ हो गए हैं। द वॉलनट ट्री, इसके अलावा जो वॉलनट ट्री है इन द गार्डन, जो बगीचे में लगा हुआ है, वी आर टॉलर, टॉलर, वो थोड़ा बढ़ गया है इन चालीस सालों में। एंड द होप वाइन, एक बेल होती है, तो वो, वो जो होप वाइन है दैट ही हैड प्लांटेड, जो उन्हीं ने लगाई है, यानी जो हेमल ने ही लगाई है, हिमसेल्फ ट्विंड अबाउट द विंडो, वो खिड़की से लिपट कर, ट्विंड मीन्स लिपट जाना, वो खिड़की से लिपट कर टू द रूफ, छत को जाने लगी है। How it must have broken his heart to leave it all, कितना दुख होगा उनको, उनका हृदय कितना ब्रोकन, यानी हाउ ब्रोकन हिज हार्ट, कितना दिल तोड़ने वाला होगा उनके लिए, लीव इट ऑल, इस सब चीज़ों को छोड़ के जाना। पुअर मैन, फिर कह रहे हैं उसको बेचारे आदमी। To hear his sister moving about in the room above, वो अपनी बहन को छत पर सामान को इधर उधर मूव करते हुए सुन रहे हैं, यानी वो पैकिंग कर रही है। Hear his sister moving about in the room above packing their trunks, कि वो अपना सामान पैक कर रहे हैं। For they must leave the country next day, क्योंकि अगले दिन उन्होंने एक कंट्री, ये देश छोड़कर जाना है। बट अगला पैराग्राफ है, but he had the courage to hear every lesson to very last, लेकिन ही हैड द करेज कि उनके पास पूरा साहस है, कह रहा है, to hear every lesson to the last, अंत, अंत तक, यानी अंतिम समय तक उनको अपना लास्ट लेसन देने का पूरा हिम्मत है। जैसे आज अंतिम समय है, यानी कल से उन्होंने नहीं देना है, तो इसीलिए फिर भी वो इतने दुख में भी हमको लेसन पढ़ा रहे हैं। आफ्टर द राइटिंग, अब राइटिंग सेशन खत्म हो गया है, We had a lesson in history अब हम इतिहास में कुछ पढ़ेंगे। And then the babies chanted there उसके बाद जो छोटे छोटे बच्चे हैं, वो जो चैंटिंग करते हैं बार बार रिपीट करते हैं, उस तरीके के लेटर हैं। जैसे जैसे देखो, बा, बे, बी, बो, बू, इस तरीके का वो पढ़ेंगे। Down there at back of the room old Hauser और उस रूम में एक हॉजर आपको बताया था ना, एक बूढ़े से आदमी है had put on his spectacle जिन्होंने चश्मे पहने हुए हैं holding his primer in both hands अपने दोनों हाथों से वो एक पुरानी सी बुक को पकड़े हुए हैं spelled the letter with them वो भी उन्हीं के साथ लेटर को रिपीट कर रहे हैं। You could see that he too was crying तुम देख सकते हो, हमसे कह रहे हैं कि वो भी रो रहे हैं, वो बूढ़े आदमी भी रो रहे हैं। His voice trembled उनकी आवाज़ जो है कांप रही है विथ इमोशन यानी फीलिंग से। And it was so funny to hear him with that we all wanted to laugh and cry कितना फनी मोमेंट है कह रहा है, कितना फनी है, क्यों? क्योंकि we all wanted to laugh and cry हम सब जो है हंसना भी चाहते हैं और रोना भी चाहते हैं। आह how well I remember it मुझे कितने अच्छे से याद है दैट लास्ट लेसन ये अंतिम लेसन जो हम, हमारे टीचर ने हमको पढ़ाया, मुझे कितने अच्छे से ये याद है। ये कह रहा है। अब अगला अगला पैराग्राफ देखते हैं। All at once the church clock struck उसी समय एट वंस अचानक ही क्या हुई? चर्च की क्लॉक स्ट्रक ट्वेल्व बारह बजने का इशारा देती है, यानी बारह बज जाते हैं चर्च की घड़ी में। Then the Angelus Angelus होता है यानी प्रेयर के लिए बुलाना। तो अब प्रेयर बेल भी लगती है, जैसे हमारी हर पीरियड की अलग बेल होती है, छुट्टी की अलग बेल होती है तो इसी तरीके से उनके चर्च की भी एंजलस जो बेल है वो बजती है। एट द सेम मोमेंट ठीक उसी मोमेंट पे the trumpet of the Prussian trumpet होता है बहुत ज़ोर का नगाड़ा या आवाज़ बजना तो वो क्या बजता है? बिगुल बजना जिसको कह सकते हैं हम। ट्रम्फेट यानी बजता है ऑफ द पर्शियन पर्शियन लोगों का रिटर्निंग फ्रॉम ड्रिल और वो क्या शो कर रहा है कि वो अपने ड्रिल से वो एक्सरसाइज कर रहे थे ना, वहाँ से वापस आ रहे हैं। साउंडेड अंडर आवर विंडोज़ और हमारी खिड़कियों से वो आवाज़ अंदर आ, आ रही है। M Hamel stood up M Hamel जो है वो खड़े हो जाते हैं। वेरी पेल बहुत पीले से इन ही चेयर अपनी चेयर पर। I never saw him looked so tall जब वो खड़े होते हैं तो मैंने देखा कि वो इतने लंबे लग रहे हैं। क्योंकि ये सब बच्चे की फीलिंग है ना। माय फ्रेंड्स मेरे दोस्तों सेड ही और वो बोल रहे हैं, देखो अब उनका लेक्चर है, मेरे दोस्तों I I but something choked in him ऐसा लग रहा है कि आई आई कहते हुए वो रुक जाते हैं और समथिंग चोक्ड चोक्ड मीन्स अटक जाना, फंस जाना, कि चोक्ड हिम उनके गले में कुछ अटक गया, ऐसा लग रहा है। He could not go on वो आगे बढ़ नहीं पाए, आगे कुछ बोल नहीं पाए। Then he turn to the black board फिर वो ब्लैक बोर्ड की तरफ मुड़ जाते हैं took a piece of chalk एक चौक का पीस उठाते हैं and bearing on with all his might अपनी पूरी हिम्मत के साथ might means all his might अपनी पूरी ताकत के साथ he wrote a large as large as his could इतना लार्ज इतने बड़े अक्षरों में लिखते हैं जितना वो लिख सकते हैं। क्या लिखते हैं?
वीवा ला France, यानी फ्रेंच लैंग्वेज में लिखा हुआ लेटर है, ये फ्रेंच लैंग्वेज है, ये लिखते हैं वीवा ला France, यानी इसका मतलब होता है France जिंदाबाद है, ये वो लिख रहे हैं। Then he stopped and leaned his head against the wall, इसके बाद वो रुक जाते हैं, एंड लीन, लीन मीन झुकना, हिज हेड अपना सर झुका लेते हैं, अगेंस्ट द वॉल दीवार की तरफ, एंड विदाउट अ वर्ड और बिना किसी एक शब्द को बोले, he made a gesture to us with all his hand, अपने हाथों से गेस्चर मीन्स इशारा करना या जेस्चर बोलते हैं इसको। स्कूल इज डिसमिस्ड, हाथों से इशारा करते हैं और बोलते हैं स्कूल इज डिसमिस्ड, अब स्कूल डिसमिस किया जाता है, यू मे गो, आप सब जा सकते हैं। इस तरीके से ये हमारा चैप्टर फिनिश होता है। तो आप अपनी स्टडी को जारी रखिए और आपको अच्छा लगे तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thanks for listening to me.